इंडिया वर्सेज पाकिस्तान बिगेस्ट ट्राइवल्री से कहते हैं और जब भी यह दोनों आमने सामने आती है तो फैन्स एक्साइटमेंट बहुत जादा बढ़ जाती है लेकिन जब भी कुछ मुकाबले चाया आप चैंपिन्स ट्रोफी की बात करें या वंडे वर्ल्ड कि अग्सी चीज की बात करें जब इंडिया इसे होस्ट करती है तो पाकिस्तान के भारत आने पर सवाल उठ जाते हैं और तो जबसे पाकिस्तान को 202 में icg mentions ट्रोपी की मेजबानी वानी का अधिकार मिला है तब से टॉर्णमिट में भारत कीand के बारे में बहुत कुछ कहा और लिखा गया है दोनों देशों के बीच राजनितिक मत भेदों के कारण भारत और पाकिस्तान की बीच क्रिकेट संबंद आदर्श नहीं रहे हैं जबकि पाकिस्तान ने पिछले साल वन डे वर्ल कप के लिए भारत की यादरा की थी रिपोर्टों में दावा किया गया है कि भारत सरकार टीमों को पाकिस्तान की यादरा के लिए मंजूरी देने की संभाबना नहीं रख रही है पाकिस्तान के पूरो कप्तान सल्मान बट को लगता है कि चैंपियन्स ट्रोफी की मेजबानी करना उनका अधिकार है उन्होंने कहा कि भारत को बा पाकिस्तान को 2025 ICC चैंपियन्स ट्रोफी की मेजबानी का अधिकार मिल गया है और इससे पाकिस्तान में आयोजित किया जाना चाहिए अन्या सभी टीमों की तरह भारत को भी पाकिस्तान आना चाहिए पाकिस्तान वर्ल कप के लिए भारत गया था इसले भारत को भी ऐसा ही क करना चाहिए सलमान भट ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो में कहा दोनों देशों के बीच संबंदों के बारे में बहुत सी बाते कही गई लेकिन आप यह नहीं चुन सकते कि वे क्या कर रही हैं हलके फुल के अंदाज में सलमान भट ने सुझाव दिया कि पाक हैं तो भाते क्रिकेट टीम के 2025 आइसे सी चैंपियन्स टोफी के लिए पाकिस्तान जाने की संभावना ना बराबर है और ऐसी संभावना है कि रोहितन कंपनी के माश्ट दुबई या श्री लंका में मूव किया जा सकते हैं तो आपका भारत और पाकिस्तान के इस राइवल